हाय एवरीवन, आइए आज की इस वीडियो में हम समझेंगे कि पोटेशियम यानी कि के तथा सोडियम यानी कि एन ए, पोटेशियम का सिंबल क्या होता है, के होता है संकेत, ओके, और सोडियम का एन ए होता है संकेत यानी सिंबल, ठीक है। यानी बोल रहा है क्वेश्चन, पोटेशियम तथा सोडियम धातुओं को केरोसिन तेल में डुबोकर क्यों रखा जाता है? आइए इनके पीछे का कारण समझते हैं। देखिए, सोडियम तथा पोटेशियम यानी एन ए तथा के, पोटेशियम का सिंबल के होता है, ठीक है। तो सोडियम तथा पोटेशियम तीव्र वो अभिक्रियाशील तत्व है, यानी कि बहुत ही जल्दी ये जो है क्रियाशील हो जाता है, ओके, या जल्दी अभिक्रिया कर लेता है, ठीक है, ओके, अधिक अभिक्रियाशील, अधिक अभिक्रियाशील तत्व है, ओके। यह वायुमंडलीय ताप से ही जल उठता है, जल उठता है मतलब फायर उसमें लग जाता है, आग लग जाता है। वायुमंडलीय ताप जिसमें हम लोग रहते हैं, सांस लेते हैं, ओके, आप जैसे रूम में हो तो उसका टेम्परेचर कितना होगा, नॉर्मली होगा, नॉर्मली इसे कहेंगे सामान्य टेम्परेचर कहेंगे, ठीक है। तो ये वायुमंडल के टेम्परेचर पे ही इसमें जो है जल उठता है, आग लग जाता है, ठीक है, इस पोटेशियम और सोडियम में, ठीक है। अतः इससे खुले वायु में रखने से दुर्घटना की संभावना हो सकती है, ओके, आग लगेगा तो दुर्घटना होगा ही भाई, ठीक है। यही कारण है कि इसे केरोसिन तेल में डुबाकर रखा जाता है, ओके, जिससे इसकी ओ अभिक्रियाशीलता क्या होता है, बिल्कुल कम हो जाती है। इसकी ओ, ओ अभिक्रियाशीलता जो होती है, जो इसका बोल सकते हो आप, जो रिएक्शन होता है, अभिक्रिया जो होता है, बहुत ही कम हो जाती है, ओके। और यह वायुमंडलीय ताप से ओ प्रभावित रहता है, यानी कि वायुमंडलीय ताप से ये इसका कनेक्शन हट जाता है अगर इसे हम केरोसिन तेल में डुबो करके रखते हैं तो, ठीक है। यही इसीलिए हम रखते हैं इसे केरोसिन तेल में डुबा करके। यानी आपको सिंपल सा आपको लिखना है भाई, पोटेशियम और सोडियम धातु जो है अधिक अभिक्रियाशील धातु होता है, जो कि वायुमंडलीय ताप पर ये जो है इसमें आग लग जाती है, अतः इससे, इससे दुर्घटना भी हो सकती है, इसीलिए इससे बचने के लिए इसे केरोसिन तेल में डुबा करके रखा जाता है। इसे आप ऐसे ही लैंग्वेज में लिख दीजिएगा, ठीक है, ओके। तो आज के लिए इतना ही। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना, इस वीडियो को लाइक कर देना, ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के नेक्स्ट टॉपिक के साथ। आज के लिए इतना ही, सो थैंक यू.